हाय गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं ramdanekikheer और उसके लिए हमें चाहिए एक लीटर दूध। हमने दूध को उबलने के लिए रख दिया है। इसे हमें आधे घंटे तक उबालना है। हमने गैस ऑन कर दिया। आइए हम देखते हैं और, और किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये हमने रामदाना लिया है तीन कटोरी, एक कटोरी शक्कर ली है, एक चम्मच घी लिया है, सात से आठ काजू बादाम लिए हैं, मखाने लिए हैं। अब हम कढ़ाई गरम कर लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम उसमें रामदाना डाल देंगे। अब हमें इसे अच्छे से चलाना है। हमें इसे दो मिनट तक अच्छे से भूनना है, जिस इसमें थोड़ा सा अच्छा सा कलर आ जाए। हमें ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। आप देख सकते हैं हमारा रामदाना भून चुका है। दूध हमारा आधे घंटे तक उबल के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं हमने इसमें शक्कर डाल दिए हैं। अब इसमें हम काजू बादाम पीसे हुए डाल देंगे। अब इसमें हम मखाने ऐड करेंगे। हमें इसे दो मिनट तक पकाना है, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। हमने इसे दो मिनट तक पका लिए हैं। अब इसमें हम रामदाना ऐड कर देंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा रामदाना ऐड करेंगे, एक साथ हमें नहीं डालना है। रामदाने को हमें ज़्यादा ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमने सारे रामदाने ऐड कर दिए हैं। अब देख सकते हैं खीर बन चुकी है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। हमने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। अब इसमें हमने कटे हुए काजू बादाम ऐड किए हैं। गाइस, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें। हम आपके लिए ऐसे नई नई रेसिपी लेके आते रहेंगे। हमने इसमें मखाने ऐड किए हैं। इसे देखने में और खाने में दोनों में ही बहुत healthy हैं। देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। हमने अपने खीर को डेकोरेट कर दिया, आप देख सकते हैं।